देखिए, ये एक, ये ऐसी चीज़ है जिससे लोग सदियों से जूझ रहे हैं, क्योंकि ये दो अलग अलग किस्में हैं। ये व्यक्ति के अस्तित्व के दो अलग अलग आयाम हैं। ये दो आयाम इन दो चीज़ों के बारे में हैं। कुछ करने, कुछ करके दिखाने के और कुछ होने देने के बारे में। ये दो अलग अलग पहलू हैं। तो अब सवाल ये है कि कौन सा ज़्यादा है, कौन सा कम? क्या मैं सब कुछ कर सकता हूँ या मैं कुछ नहीं कर सकता? मुझे बस इसे होने देना है। अगर आप इसे होने देने के लिए तैयार हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। लेकिन अगर आप इस तरह के हैं जो बस चीज़ों को अपने साथ होने देता है तो अपने आसपास के लोगों से ये उम्मीद न करें कि वो आपके बारे में कुछ समझेंगे, क्योंकि वो नहीं समझेंगे। आपके आसपास के लोग नहीं समझ सकते कि होने देने का क्या मतलब है। करना एक ऐसी चीज़ है जिसे वो समझते हैं, लेकिन करना एक सीमित संभावना है और एक बहुत मेहनत वाली प्रक्रिया है। ये ऐसा है जैसे अगर मैं ब्रेड बनाना चाहता हूँ तो उसमें से कितना आप करेंगे और कितना आप होने देंगे, दोनों का अनुपात बराबर है। अगर आप इसे अच्छी तरह से नहीं गूंथते, अगर ओवन को ठीक से लोड करने के लिए काम नहीं करते, अगर आप सही तापमान सेट नहीं करते, जो कि सब आपको करना है, तो क्या यह होगा? लेकिन अगर आप होने देने के लिए इच्छुक नहीं हैं कि आप इसे बंद करके और बस एक गर्भवती महिला की तरह बैठ जाएँ, हाँ, अगर आपको नहीं पता कि ब्रेड कैसे बनाते हैं तो ये बच्चे को जन्म देने जितना ही जटिल है।
As bearing a child.
हाँ, आपको वहाँ बैठकर इंतज़ार करना होगा। अगर आप कुछ ज़्यादा ही करने वाले टाइप के हैं, आप बार बार इसे खोलकर देखना चाहते हैं, तब आपके पास ब्रेड नहीं होगी, आपके पास कुछ और ही होगा। ये ब्रेड बनाने, पौधे उगाने, बच्चे को बड़ा करने या खुद को बड़ा करने के लिए लागू होता है, जो कि आप समझ रहे हैं कि यह सबसे कठिन काम है। कि अगर आप खुद का विकास चाहते हैं तो आपको अपनी ओर से कुछ प्रयास करने होंगे और कुछ करना होगा। लेकिन होने देने के बिना ये आने बहुत लंबे समय के लिए एक असाधारण रूप से कठिन और अधूरी प्रक्रिया होगी। तो दोनों की ज़रूरत है। अगर दोनों एक ही समय में आपके जीवन में आए हैं तो आपको खुद को एक अत्यंत भाग्यशाली इंसान समझना चाहिए, चाहे आप कृपा को समझें या नहीं, क्योंकि ऐसे लोग हैं जो जीवन भर कृपा को उपलब्ध हुए बिना बस किए जा रहे हैं। ऐसे लोग भी हैं जो बस कृपा होने का इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ कर नहीं रहे हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि क्या करना है। प्रक्रिया के लिए खुलने के लिए सही तरह की चीज़ें किए बिना अपनी छोटी मोटी चीज़ें कर रहे हैं। तो ये दो तरह के लोग दुनिया में हर जगह मौजूद हैं। कुछ लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि भगवान उनके लिए कुछ करें। कुछ लोग खुद ही हर चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। अगर आपके जीवन में क्रियाशीलता और ग्रहणशीलता दोनों एक ही समय पर आ गए हैं कि आप जानते हैं कि कार्य कैसे करना है, क्रियाशीलता, आप जो कुछ भी कर सकते हैं वो सब करेंगे, लेकिन आपके पास उन चीज़ों के लिए बैठकर इंतज़ार करने की समझ और शालीनता है जिन्हें आप नहीं कर सकते। तो ये वो आयाम है, ये इन दोनों का मेल है जिसे हम ईशा योग के माध्यम से प्रभावी ढंग से प्रदान कर रहे हैं कि लोग अपने बारे में कुछ करना सीखते हैं, साथ ही लोग इंतज़ार करने की विनम्रता भी सीखते हैं। भक्ति भक्ति की ज़रूरत होती है, वरना कोई प्रतीक्षा नहीं कर सकता। अगर आप किसी चीज़ को समर्पण के भाव से नहीं देखते तो आप इंतज़ार नहीं कर सकते। तो वो सब कर पाना जिसकी ज़रूरत है, अपने जीवन के बारे में चीज़ें करने के लिए ज़रूरी क्षमता और साधन का होना, साथ ही इंतज़ार करने और प्राप्त कर पाने के लिए ज़रूरी समझ और कृपा का होना, दोनों चीज़ों की ज़रूरत है। तो अगर सवाल को थोड़ा और आगे बढ़ाया जाए तो सवाल यह हो सकता है, क्या मैं इसे स्वयं नहीं कर सकता?
या अगला सवाल यह हो सकता है, क्या आप एक सेल्फ हेल्प किताब लिखेंगे? खुद से आत्मज्ञान पाएँ। एक डॉक्टर के दफ्तर में ऐसा हुआ। एक महिला अपने पति के साथ आई जो लंगड़ा रहा था और बुरी हालत में था। वो उसे धीरे धीरे लेकर आई। वो उस पर काफ़ी झुका हुआ था। वो उसे धीरे धीरे लेकर आई और उसे बैठा दिया। परिस्थिति के प्रति सहानुभूति रखते हुए वहाँ पर बैठी रिसेप्शनिस्ट ने उस महिला से पूछा, बिगड़ चुका गठिया? हम्म? महिला ने कहा, नहीं, कंक्रीट ब्लॉक के साथ सेल्फ हेल्प। तो सेल्फ हेल्प पुस्तकें लोगों के लिए कभी कभी कारगर हुई हैं, कुछ अच्छी चीज़ें की, लेकिन अधिकतर उनसे सिर्फ़ चोट पहुँची है।
Uh,
आपके जीवन में हालात बिगड़े हैं, क्योंकि सेल्फ हेल्प हमेशा सही चीज़ नहीं होती। लेकिन क्या यह आपको नहीं करना चाहिए? नहीं करना ही चाहिए। तो दोनों का मेल सबसे अच्छा है। अगर आप एक को बहुत हद तक ले जाते हैं तो आप अपना आधार खो सकते हैं।
if you push your receptivity too far, not doing anything,
अगर बहुत ग्रहणशील होने की कोशिश करते हैं और कुछ भी नहीं करते तो आपको यह भी पता नहीं होता कि आप ग्रहणशील हैं या बस आलसी हैं। अगर आप हर काम खुद करने की कोशिश करते हैं, कुछ भी ग्रहण नहीं होने देते, तब ये उस पौधे की तरह है जो बिना सूरज की रोशनी के बढ़ने की कोशिश कर रहा है। ये बढ़ेगा, लेकिन मुरझाया सा। ये कोई फूल या फल नहीं देगा। इसे कुछ पैदा कर सकने में बहुत लंबा समय लगेगा। तो हमें दोनों का मिश्रण चाहिए। क्रियाएँ और अभ्यास नई संभावनाओं के लिए सिस्टम को तैयार करने का एक ज़बरदस्त तरीका है। अगर आपकी ऊर्जाएँ नई संभावनाओं के लिए नहीं खुलती हैं तो ये एक ज़रूरत से ज़्यादा लंबी यात्रा होगी।
खुला होना सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। तो सिर्फ़ ये मानना कि मैं खुला हूँ और इस बारे में कुछ न करना भी अच्छा नहीं है। बहुत से लोग बहुत खुले हुए हैं। अगर आप एक शब्द भी कह दें तो वो कल ही चले जाएँगे। उन्हें लगता है कि वो बहुत खुले हुए हैं। अगर, यहाँ तक कि मैं भी अगर उनके बारे में एक भी टिप्पणी कर दूँ तो वो कल ही चले जाएँगे। वो इतने खुले हैं। तो खुलेपन को आपके समय और प्रयास की प्रतिबद्धता से परखना होगा। आप कितने खुले हुए हैं? आपको हर दिन खुद के लिए और अस्तित्व के लिए साबित करना होगा। हर दिन उतना ही प्रयास करके, मैं इतना खुला हूँ, मैं अपना इतना समय और प्रतिबद्धता देने को तैयार हूँ, मैं उतना खुला हूँ। तो आपकी साधना आपको खोलने का एक साधन है और आपके खुलेपन का टेस्ट भी है। दोनों हैं। तो ये अलग नहीं किए जा सकते। आप इन्हें अलग नहीं कर सकते। अगर आप अलग करते हैं तो ये अवास्तविक होगा, जो काम नहीं करेगा, आमतौर पर नहीं करता। हो सकता है कोई भक्त ऐसा हो जो कुछ ना करे, जो बस बैठकर ग्रहण करे। लेकिन जैसा मैंने कहा, अगर आप पूरी तरह से सिर्फ़ ग्रहणशील बन जाते हैं तो यह आपके लिए अद्भुत हो सकता है। लेकिन आपको पता नहीं चलेगा कि आप आगे जा रहे हैं या पीछे, पहली बात। दूसरी बात यह कि कोई भी आपके पास नहीं रहना चाहेगा, यह दूसरा पहलू है। क्या ऐसा पहले से ही है?